Hello everyone and welcome to Testbook Super Coaching. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हरियाणा के अंदर Assistant Professor की बम्पर वैकेंसी इस टाइम निकली हुई है। हिस्ट्री के अंदर भी काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं। सो, आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है Assistant Professor बनने की हरियाणा के अंदर। सो, इसलिए आपको पता होनी चाहिए परफेक्ट स्ट्रैटेजी जिससे कि आप एक अटेम्प्ट के अंदर एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर सकें, क्योंकि एक ही अटेम्प्ट मिलने वाला है आपको और वो अटेम्प्ट अभी है। आप ये मत सोचिएगा कि नेक्स्ट ईयर भी वैकेंसी आएगी, नेक्स्ट ईयर वैकेंसी आएगी, नेक्स्ट ईयर भी आएगी, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला। 2024 के अंदर 2424 वैकेंसीज आई हुई हैं और हमें नहीं पता हरियाणा में इसके बाद कब वैकेंसीज आई है, क्योंकि ये वैकेंसीज भी 2020 से बातचीत होनी शुरू हुई थी, फाइनली 2024 के अंदर आई है। 4 साल लगे इन वैकेंसीज को आते आते। सो, बात करते हैं कि आपकी एक स्ट्रैटेजी होनी क्या चाहिए जिससे एक ही अटेम्प्ट के अंदर आप इस एग्जामिनेशन में क्वालिफाई कर सकें। बातें करेंगे बुक्स के बारे में जो आपको पढ़नी चाहिए, किस तरीके से आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, सिलेबस क्या है, सब चीज डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करते हैं फिर। सबसे पहले हम देखते हैं सिलेबस के बारे में। तो HPSC Assistant Professor का सिलेबस क्या है, यहाँ पे मैं आपको डिटेल में सिलेबस बताऊंगा पॉइंट बाय पॉइंट, आप इसको देखिए ध्यान से। तो हिस्ट्री का जो सिलेबस है वो यहाँ पे कितने पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया है। हिस्ट्री का सिलेबस डिवाइड किया गया है इंडियन हिस्ट्री के अंदर, इंडियन हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री ही है, यहाँ पे world history नहीं है, वही Ancient Medieval मॉडर्न है, historiography है, ठीक है, Ancient Medieval मॉडर्न historiography है। तो 10 यूनिट्स के अंदर डिवाइड किया गया है और जो कॉन्सेप्ट आइडियाज टर्म्स दिए हैं UGC NET के सिलेबस के अंदर सेम यहाँ पे भी दिए हुए हैं। ये कॉन्सेप्ट्स टर्म्स एंड आइडियाज दिए हुए हैं जो आपको पता होने चाहिए, जहां से डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं पूछे जा सकते हैं। लेकिन हम शुरुआत करते हैं यूनिट 1 से। यूनिट 1 आपका क्या है? यूनिट 1 आप, आई होप आप सभी लोग देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर। यूनिट 1 सोर्सेज के ऊपर है, जो सोर्सेज होते हैं आपके लिटरेरी सोर्सेज हैं, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं, फॉरेन अकाउंट्स है, उसके ऊपर है। देन आपका स्टोन एज शुरू हो जाता है, pastoralism and food production, then Harappan civilization है, वैदिक एंड लेटर वैदिक एज है, फिर आपका वन फर्स्ट यूनिट के अंदर महाजनपदास, यहाँ पे आपका फर्स्ट यूनिट खत्म हो जाता है। सेकेंड यूनिट की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे राइज ऑफ मगध, मगध का उदय कैसे हुआ, और मगध के बाद हम यहाँ पे ही आगे की तरफ चलते हैं, मौर्यन एम्पायर भी आ गया, मौर्यन एम्पायर का डिक्लाइन कैसे हुआ, अशोकन एडिक्ट्स, लैंग्वेज और स्क्रिप्ट आ जाता है। फिर उसके बाद किस तरीके से रीजनल पावर आनी शुरू हुई, इंडो ग्रीक्स हो गया, शुंगास हो गया, सातवाहन हो गए, कुषान्स हो गए, संगम भी यहीं पे आ गया, किस तरीके से व्यापार था उनका बाहर की तरफ, गांधारा, मथुरा, अमरावती स्कूल्स, बुद्धिज्म के बारे में, जैनिज्म के बारे में यहीं पे आ जाता है। फिर हम चलते हैं गुप्ता वाकाटका की तरफ, कैसी उनकी पॉलिटी थी, कैसी सोसाइटी थी, टेम्पल आर्किटेक्चर, किस तरह की डेवलपमेंट और द साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, ये इस पार्ट के अंदर आता है। फिर हर्षा एंड इस टाइम, फिर रीजनल किंगडम, सालंक्याज एंड विष्णुकुंडिन आंध्र देशा के अंदर। यूनिट 2 तक खत्म करने के बाद अब हम चलते हैं यूनिट थर्ड पे। यूनिट थर्ड पे हम देखते हैं रीजनल किंगडम्स अगेन डेक्कन के अंदर कौन कौन से थे, गंगाज हो गए, कदम्बाज हो गए, वेस्टर्न ईस्टर्न चालुक्याज, राष्ट्रकूटास, कल्याणी चालुक्याज, काकतीयाज, होयसालाज एंड यादव्स।
फिर उसके बाद हम साउथ में चलते हैं तो पल्लवास, चेरास, चोलास एंड पांड्यास। फिर ईस्टर्न इंडिया में देखते हैं तो पालाज हो गए, सेनाज हो गए, उसके बाद वर्मन्स हो गए कामरूप के, भौमकाराज हो गए एंड सूर्यवंशीज हो गए उड़ीसा के। फिर पश्चिम में देखते हैं, वेस्टर्न में देखते हैं मैत्रिकाज हो गए वल्लभी के, चालुक्याज हो गए गुजरात के। नॉर्थ में देखते हैं गुर्जर प्रतिहारा हो गए, कालाचुरी चेदिस, गहड़वालास, परमार्स। फिर हम पहुंचते हैं अर्ली मिडिवल इंडिया के अंदर, तो उसकी विशेषता क्या थी, land grant, economy, water resources, taxation system. यहां से सेपरेट पार्ट के अंदर एंटर कर जाते हैं जो कि अर्ली मिडिवल इंडिया। ट्रेड क्या चल रहा था, अर्बनाइजेशन कैसा था वहां पे, ऊपर जा रहा था, नीचे की तरफ जा रहा था। और फिर हम एंटर करते हैं भक्ति मूवमेंट की तरफ, तो अलवर श्रीनाथ की तरफ यहाँ पे एंटर करते हैं। फिर उसी के अंदर आपका टेम्पल्स भी आ गया, शंकर महादेव रामानुचार्य भी आ गया, टेम्पल आर्किटेक्चर के साथ साथ ये भी डेवलपमेंट यहाँ पे हो रहा था। सोसाइटी में क्या सोसाइटी थी अर्ली मिडिवल इंडिया के अंदर, वर्ण व्यवस्था कैसी थी, जाति कैसी थी, ये सारी चीजें इस पार्ट के अंदर आते हैं। साथ ही साथ women in public life, untouchability वगैरह सब सोसाइटी का पार्ट है। फिर हम नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, एजुकेशन। एजुकेशन क्या डेवलपमेंट हुआ था, अग्रहारास, मठ्स, Mahaviharas, centre of education, growth of regional languages, फिर डिबेट, ये UGC NET का है, एज it is syllabus है आपका। Feudal system, segmentary model, integrative model. फिर अरब अरब्स के साथ कॉन्टैक्ट कैसे शुरू हुआ, और हम यहां से यूनिट फोर से एंटर कर जाते हैं मिडिवल इंडिया के अंदर। तो शुरुआत की तीन यूनिट आपकी Ancient इंडिया की, फोर्थ फोर्थ यूनिट आपकी medieval India. Medieval India, Delhi सल्तनत, Mughal empire, political development, okay, उसके साथ साथ एडमिनिस्ट्रेशन, सबसे पहले टॉपिक सोर्सेज है, ओके ठीक है। तो मुगल एम्पायर हो गया, दिल्ली सल्तनत हो गया, उसके साथ साथ मुगल एम्पायर कैसे डिक्लाइन किया, दिल्ली सल्तनत कैसे डिक्लाइन किया था, उसके साथ साथ बीच में विजयनगर विजयनगर बहामनी आ गया, किस तरीके से बहामनी जब टूटा था, पांच पार्ट के अंदर बटा था, उसके बारे में पढ़ना है। साथ साथ ईस्टर्न गंगास, सूर्यवंशी गजपतिज हो गए। फिर मराठास की तरफ चलते हैं, मुगल मराठा रिलेशनशिप कैसे थे, मराठा कन्फेडरेसी, पेशवाज, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो ये आपका हो गया यूनिट फोर। यूनिट फोर से आपको कनेक्टेड है यूनिट फाइव। कैसे? यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन, जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट यूनिट फोर में हुए उसी का administration, economy, society unit five के अंदर आ जाता है। साथ ही साथ शेरशाह भी है, शेरशाह का भी प्रशासनिक व्यवस्था, प्रशासनिक सुधार कैसे कैसे थे, मुगल्स का हो गया, दिल्ली सल्तनत हो गया, विजयनगर बहामनी हो गया, दिल्ली सल्तनत मुगल्स की फ्रंटियर पॉलिसी क्या थी, मंगोल्स के ऊपर अटैक हो गया दिल्ली सल्तनत के अंदर। फिर ऐसे ही मंगोल्स मुगल्स का अगर हम देखें तो फ्रंटियर पॉलिसी उनकी कैसी थी, उज़्बेक के साथ, सोवियत के साथ कैसे लड़ाई हो रही थी। देन हम आगे की तरफ चलते हैं, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, इरिगेशन, वही जो आपका ट्रेड इकोनॉमी वाला पार्ट होता है दिल्ली सल्तनत मुगल एम्पायर के अंदर। Industries, cotton textile, handicraft, same part. Trade and commerce हो जाता है, हुंडी, तो ये आपका इकोनॉमी इकोनॉमी के अंदर आ जाएगा। फिर हम चलते हैं यूनिट सिक्स की तरफ। तो यूनिट सिक्स आपका सोसाइटी से जुड़ा हुआ होता है। सोसाइटी यहाँ पे भक्ति मूवमेंट और सूफी मूवमेंट साथ साथ चल रहे हैं, ठीक है। मिडिवल इंडिया पीरियड के अंदर वुमेन भक्ति सेंट्स भी हो गया, Sikh movement, Guru Dev, Guru Nanak Dev, his teaching and his practice आदि ग्रंथ। फिर ऐसे ही क्लासेस को कैसे सो क्लासीफाई किया था, अशराफ हो गए, अजलफ हो गए, ऐसे ही राजपूत सोसाइटी कैसे डिवाइडेड थी, रूरल सोसाइटी कैसे डिवाइडेड थी, वुमेन की पोजीशन क्या थी, जनाना system, devadasi system. Then education के अंदर कैसे डेवलपमेंट हुआ, फाइन आर्ट्स का डेवलपमेंट कैसे हुआ, आर्ट एंड आर्किटेक्चर दिल्ली सल्तनत का, मुगल एम्पायर का। फिर ऐसे लिटरेचर दिल्ली सल्तनत, Mughal empire, architecture, Mughal garden, Maratha fort, shrines and temples.
ओके, तो ये हो गया आपका यूनिट सिक्स। यूनिट सिक्स मतलब तीन यूनिट Ancient, तीन यूनिट मॉडर्न, Medieval. अब हम चलते हैं मॉडर्न की तरफ। तो मॉडर्न में जब आप देखो, यहाँ पे शुरुआत होती है मॉडर्न इंडिया की। तो सबसे पहले सोर्सेज आ जाएंगे, न्यूज़पेपर, आर्काइवल मटेरियल, ये सारा इस पार्ट के अंदर आ जाता है। फिर आता है आपका ब्रिटिश पावर का राइज कैसे हुआ, यूरोपियन ट्रेडर्स यानी कि पोर्तुगीज भी आएंगे यहाँ पे, डैनिश, डच, फ्रेंच सब आएंगे, और एंड में आपके ब्रिटिश। फिर ब्रिटिश ने कैसे विस्तार किया यहाँ पे, ट्रीटीज कैसे एस्टैब्लिश की प्रिंसिपल इंडियन स्टेट के साथ, बंगाल, अवध, हैदराबाद, मैसूर, कर्नाटक एंड पंजाब। रिवोल्ट 1857 का, कंपनी का administration, civil services, judiciary, police, army, local self government and संवैधानिक बदलाव कैसे हुए थे 1909 से 1935, उससे पहले के भी कर रहे हैं। यूनिट एट इकॉनमी वाला आता है यूनिट एट। तो अर्थव्यवस्था, पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था कंपनी के टाइम पर पे, de industrialisation, commercialisation, land revenue settlement, ये सब इस पार्ट के अंदर है। ओके, उसके साथ साथ इनका इंपैक्ट इंडियन सोसाइटी के ऊपर क्या पड़ा था एंड क्या क्या हुआ उससे इंपैक्ट के बाद, tribal and peasant movement, okay, then Indian society in transition, Indian society जब ब्रिटिश के साथ इंपैक्ट, उनके साथ आदान प्रदान हमारा आइडियाज का जो होता है, इंडियन सोसाइटी ट्रांजिशन भी कर रही थी। क्रिश्चियनिटी के साथ जो हमारे आइडियाज कॉन्टैक्ट होते उनसे जो हम प्रभावित हो रहे थे, हमने आपको देखना शुरू कर दिया और चेंजेस हुए। New education system, education policies के अंदर कैसे बदलाव हुए, इंडियन रेनेसां यानी कि social religious reform movement. So ये है, यानी कि इकोनॉमी वाला पार्ट आपका ऊपर हो गया, इकोनॉमी वाला पूरा एग्रीकल्चर इकोनॉमी, फिर उसका इंपैक्ट क्या पड़ता है, रिवोल्ट्स होता है, ट्राइबल एंड पेजेंट रिवोल्ट। फिर हम चलते हैं एजुकेशन की तरफ, सोसाइटी की तरफ चल रहे हैं हम, और सोसाइटी से चलते चलते यहीं पे सोसाइटी आपका पार्ट है एक तरीके से, सोशल रिफॉर्म मूवमेंट, वुमेन के ऊपर इंपैक्ट, ऐसे न्यूज़पेपर वगैरह, इंडियन लैंग्वेजेस के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ रहा था, ठीक है। यूनिट नाइन, यूनिट नाइन है कंप्लीटली नेशनलिज्म को डेडिकेटेड। राष्ट्रवाद के शुरुआत कैसे हुई, आईएनसी हो गया, स्वदेशी स्वराज हो गया, गांधीयन मास मूवमेंट हो गया, left wing politics, depress class movement, communal politics हो गया, आजाद हो गए यहाँ पे, और आजादी के बाद वाला हिंदुस्तान हो गया। चैलेंजेस क्या देखने को पड़े, बी आर अंबेडकर के ऊपर सेपरेट टॉपिक है, ब्यूरोक्रेसी कैसी थी, एजुकेशन कैसी थी, इकोनॉमिक पॉलिसीज कैसी थी, फिर कैसे स्टेट्स को ऑर्गेनाइज किया, हमारी फॉरेन पॉलिसीज क्या थी, एंड लास्ट में आपका historiography हो जाता है। historiography कैसे इतिहास लेखन किया जाता है, ये वाला टॉपिक है। तो ये UGC NET का सिलेबस है, सेम ही assistant professor का सिलेबस है। अब ये I hope सबको सिलेबस समझ में आ गया होगा। अब यहां पे आगे की तरफ चलते हैं। सिलेबस समझने के बाद आपको बुक्स कौन सी फॉलो करनी है। Syllabus as it is UGC NET का है, लेकिन बुक्स भी सेम ही है, उनको थोड़ा डेप्थ में और पढ़ना पड़ता है। आप ये मत सोचिएगा कि अच्छा हमने UGC NET की तैयारी कर ली है तो सेम वे में हम hpsc की भी कर लेंगे, नहीं, थोड़ा डेप्थ में जाना पड़ता है आपको, आप, आपको क्योंकि अगर आप RPSC assistant professor question paper देखो या किसी और assistant professor examination question paper देखो, वो यूजीसी से और डेप्थ के अंदर जाता है।
सो, इसीलिए आपको उपिंदर सिंह बहुत ही बारीकी से पढ़नी पड़ेगी, डिटेल में पढ़नी पड़ेगी इसको, तभी आप इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकते हैं Ancient इंडिया के अंदर। Ancient इंडिया के लिए Upinder Singh is the best book. उसके साथ साथ आपको रोमिला थापर भी पढ़नी है, early India from origin to the 1300, then R S Sharma की इंडियाज Ancient पास्ट। ये किताबें हैं, तीन किताबें, आप इनको पढ़िए डिटेल में, आपको हिस्ट्री समझ में आ जाएगी। उसके साथ साथ आप लिखने की भी प्रैक्टिस कीजिएगा इन तीन किताबों को पढ़ के। ये Ancient की हो गई। फिर हम चलते हैं Medieval की तरफ। Satish Chandra volume 1 volume 2, NCERT वाली नहीं पढ़नी है, वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2 आपको पढ़नी है Medieval के लिए। उसके साथ साथ जेएल मेहता 3 वॉल्यूम के अंदर आती है, ये भी पढ़नी है आपको, तब आप Medieval क्रैक कर पाओगे अच्छे से। साथ ही साथ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए। अगर हम मॉडर्न के अंदर जाए तो बी एल ग्रोवर बहुत ही शानदार किताब है, पूरा मॉडर्न इंडिया बहुत अच्छे से डिटेल में दिया हुआ है। उसके साथ साथ आपको पढ़ना है शेखर बंदोपाध्याय की प्लासी टू पार्टीशन। सो ये किताबें आपको पढ़नी है जिससे आपकी ऑब्जेक्टिव नॉलेज बहुत अच्छी होगी, उसके साथ साथ आपको टॉपिक्स भी समझ में आ जाएंगे एंड आप आंसर राइटिंग भी इनको पढ़ के कर सकते हैं। सारे टॉपिक्स इन किताबों के अंदर डिटेल में दिए हुए हैं। सो ये आपको Assistant Professor के लिए पढ़ना है। अब HPSC का Assistant Professor कौन, Assistant Professor का, अ, अगर मैं हरियाणा Assistant Professor की बात करता हूं तो यहां पे आपका question paper, previous year question की बात करता हूं तो कौन सा मिलेगा आपको, तो ध्यान से देखिए यहां पे एग्जामिनेशन पहले तो नहीं हुआ है, लेकिन हम फिर भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा सकते हैं जो और एग्जामिनेशन के होंगे, ठीक है। तो उनको देखिए, यहाँ पे आप सीधे जाइए HPSC वेबसाइट के अंदर, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अंदर जाइए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के अंदर आपको कौन से क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, पीजीटी के मिल जाएंगे। पीजीटी के क्वेश्चन पेपर देखिए, क्योंकि सेम बॉडी आपका टेस्ट करेगी, आ, सेम बॉडी आपका Assistant Professor भी टेस्ट करेगी और सेम बॉडी ही आपका टेस्ट करेगी HPSC assistant professor, PGT भी। तो यहां से हमको थोड़ा बहुत आइडिया मिल सकता है कि कैसा क्वेश्चन पेपर आता है और पीजीटी का कैसा कैसा क्वेश्चन पेपर आता है, साथ ही साथ Assistant Professor कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा। सो लेट्स स्टार्ट। तो ये पीजीटी का है, ये भी सब्जेक्टिव होता है यहाँ पे, जैसा कि आप देख सकते हैं Indus civilization, Indus Vedic civilization और वैदिक सिविलाइजेशन, इंडस सिविलाइजेशन के अंदर डिफरेंस क्या है। तो आप दोनों टॉपिक्स आप यूजीसी के अंदर भी पढ़ोगे और यहाँ भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। फिर sacrifice was a ritual and a form of social exchange in Vedic India. Sacrifice का इंपैक्ट क्या होता था, कैसे समाज के ऊपर बदलाव हुआ, इंपैक्ट पड़ा है, चेंज कैसे हुआ है, ये सारी चीजें इसमें आ जाएंगी। मगध का विस्तार कैसे हुआ, ठीक है, नंदास के टाइम, अप टू नंदास टाइम पर, वो आपको बताना है डिटेल में। फिर मध्य, अब बुद्ध, बुद्धिज्म के ऊपर क्वेश्चन है, 100% आता है आपको, यूजीसी के अंदर भी आता है, यहाँ भी आता है, यहाँ पे डिटेल में आया हुआ है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के ऊपर क्वेश्चन है, एलोरा के ऊपर क्वेश्चन है। फिर Turco Mongol theory of sovereignty हो गया। Then explain the political condition of India, Babur की बाबरनामा के अंदर जो मेंशन है। फिर डेक्कन पॉलिटिक्स अकबर एंड औरंगजेब के टाइम पर पे कैसे डिक्लाइन हुआ, इन्हीं की वजह से डिक्लाइन हुआ था, एक थ्योरी ये भी बोलते हैं डेक्कन की वजह से, तो उसके बारे में बताना है। 1887 रिवोल्ट के ऊपर क्वेश्चन है। Then eighteen century, trace the condition of India in eighteen century and narrate the factors which led to success of British, ये हो गया।
ब्रिटिश को कैसे जीत मिली, देन पार्टीशन हो गया, आ, क्या इंपैक्ट था उसका, कॉजेज आपको बताने हैं। Then compare the policy and method of liberals and militants. अच्छा ये तो आपका नेशनल मूवमेंट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन हो गया। फिर क्विट इंडिया मूवमेंट से गांधी जी के ऊपर क्वेश्चन, देन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा पॉलिटी से जुड़ा हुआ है यहाँ पे। Constitution of India does not accept the principle of strict separation of powers, rather it is based on principle of checks and balances. Okay, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर। फिर ग्रीक सिविलाइजेशन, ये तो आपका थोड़ा अलग हो जाता है, ये world history यहाँ पे आ जाता है, तो ये आपसे आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, आपके लिए यहीं तक रेलेवेंट है कॉन्स्टिट्यूशन तक। तो ये हो गया आपका question paper, HPSC assistant professor previous question paper. ऐसे आप देख सकते हैं कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एग्जामिनेशन के अंदर। अब आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? आपकी स्ट्रैटेजी दो चीजों को कंबाइन करते हुए चलनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव, क्योंकि आपको आपका शुरुआत वाला जो स्क्रीनिंग टेस्ट है वो ऑब्जेक्टिव होगा, जहां पे आपको आंसर मार्क करने होंगे, उसके बेसिस पे आप जब क्वालिफाई करोगे तो आप नेक्स्ट स्टेज पे पहुंचोगे जहां पे आपको आंसर लिखने होंगे, और उस लिखने वाली स्टेज के और इंटरव्यू की स्टेज को कंबाइन करके आपका रिजल्ट आएगा। लिखने वाली स्टेज जो 87.5 वेटेज है उसका 87.5 वेटेज लिखने वाली स्टेज का जो सब्जेक्टिव स्टेज है, एंड 12.5 वेटेज आपका इंटरव्यू का। स्क्रीनिंग का कोई वेटेज नहीं है, बस वो एक क्वालिफाइंग स्टेज है। अब सिलेबस को कवर कीजिए होलिस्टिकली। जो सिलेबस आपके पास है इसको प्रिंट आउट निकाल लीजिए, अपने पास रखिए और इसको देखिए और हर एक टॉपिक को बारीकी से प्रिपेयर कीजिए, क्योंकि आपको दो तरीके से प्रिपेयर करते हुए चलना है। आपको ऑब्जेक्टिव भी प्रिपेयर करना है, आपको सब्जेक्टिव प्रिपेयर करना है। मॉक टेस्ट लगाइए रेगुलरली। आप ऑब्जेक्टिव जैसे UGC NET examination के अंदर प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करते हो, फिर मॉक टेस्ट लगाते हो जिससे आपकी प्रिपरेशन अच्छी होती है, आपने जेआरएफ क्वालिफाई किया, UGC NET qualify किया, सेम वे में आप पहली स्टेज के लिए ऐसे प्रिपेयर कीजिए। दूसरी स्टेज के लिए आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप आगे आगे पढ़ेंगे। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना है, मॉक टेस्ट करना है। And relevance of UGC NET ज़्यादा है क्योंकि आपने UGC NET examination qualify किया हुआ है, सेम वे में आपको इसी, इसी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है, कुछ अलग नहीं करना, सेम वे में करनी है, लेकिन इसका प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। और ये भी आप समझिएगा कि UGC NET जैसा सिलेबस तो है लेकिन लेवल वैसा नहीं होगा, लेवल थोड़ा और डेप्थ, डेप्थ में जाएगा, इन डेप्थ जाएगा। सो प्लीज मेक श्योर अच्छे से प्रिपरेशन किए, जो बुक्स आपको बताई गई है वो पढ़िए। हम आपके साथ बने रहेंगे जब तक आप Assistant Professor नहीं बनते। इसीलिए हम भी लेके आ रहे हैं आपके लिए बहुत ही शानदार कोर्स, HPSC assistant professor का बहुत ही बढ़िया कोर्स हम लेके आ रहे हैं। हिस्ट्री का कोर्स है, पूरा कंप्लीट कोर्स है, सब्जेक्टिव भी होगा एंड ऑब्जेक्टिव भी होगा। कंप्लीट कोर्स आपको मिलेगा अप टू इंटरव्यू स्टेज, क्योंकि हम आपकी इंटरव्यू के अंदर भी मदद करने वाले हैं। हम यहाँ पे मॉक टेस्ट कराएंगे आपका, दिल्ली यूनिवर्सिटी Assistant Professor बुलाएंगे, वो आपकी हेल्प करेंगे, आपको बताएंगे कहाँ पे आपकी कमी आ रही है। So up to, up to the end stage, end stage तक हम आपकी मदद करने के लिए रेडी हैं इस एग्जामिनेशन को लेके, जो कि once in a life time opportunity, आप ये समझिए, क्योंकि आपके जो ट्वेंटीज़ होते हैं ये थर्टीज़ होते हैं, ये इंपॉर्टेंट होते हैं और ये अपॉर्चुनिटी आप वेस्ट नहीं कर सकते। अगर आप वेस्ट कर लोगे कोई और सीट लेके चला जाएगा। सो प्लीज़ मेक श्योर कि आपको कोई कमी नहीं छोड़नी है इसको प्रिपरेशन करने में। अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, मेहनत कीजिए और हरियाणा के अंदर Assistant Professor बन जाइए।
जो ये कोर्स हम आपके सामने लेके आ रहे हैं, इसकी विशेषताएं क्या है, ध्यान से पढ़िए। स्क्रीनिंग टेस्ट की अच्छे प्रिपरेशन हो रही है, अच्छे से सब्जेक्ट स्पेसिफिक आपको मटेरियल मिलेगा, सब्जेक्ट स्पेसिफिक आपको क्लासेस होंगी, हिस्ट्री की डिटेल में क्लासेस आपको मिलेंगी। साथ साथ जब आप एग्जामिनेशन की पहली स्टेज क्वालिफाई कर लोगे तो फिर आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट प्रिपरेशन भी अच्छे से कराया जाएगा, जहाँ पे आपके आंसर्स चेक कराए जाएंगे। ठीक है, आप आंसर लिखेंगे, अपलोड करेंगे आपके अंदर और उसको फिर चेक करके आपको बताया जाएगा कहाँ पे आपने मिस्टेक्स की। तीसरा, आपकी इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराई जाएगी, जिसमें हम Delhi university assistant, assistant professor बुलाएंगे, वो आपका मॉक इंटरव्यू लेंगे और आप जो, जो 12.5% जो आपका वेटेज है उसमें अच्छा स्कोर पर, कर पाएंगे वो। तो ये चीज़ें हैं, तो वेट मत कीजिए, अभी फटाफट जाइए एनरोल कर लीजिए टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग के ऊपर। डिस्क्रिप्शन में फॉर्म दिया हुआ है, वहाँ भी आप डिटेल लिख सकते हैं, सारे डिटेल लिख दिए, वरना आप ऐप के अंदर जाइए, ऐप के अंदर भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर मेरे से आपको डायरेक्टली कनेक्ट करना है, ये रहा Telegram channel Ashwani sir Testbook, इसको ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही साथ इस ईमेल आईडी पे या टेलीग्राम आईडी पे मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं आपको इमीडिएटली रिप्लाई कर दूंगा, पूरा प्रोसेस समझा दूंगा कैसे आपको एनरोल करना है, कैसे आपको आगे की तरफ बढ़ना है। Also description box comment section के अंदर भी गूगल फॉर्म है, वहां भी फिल करके आप आगे की तरफ प्रोसेस आगे कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन मेरे से अगर पर्सनली कनेक्ट करना है तो ये टेलीग्राम आईडी एंड ये रहा आपकी ईमेल आईडी, यहाँ पे ईमेल डालिए, ये मैसेज कर लीजिए, मेरे से कनेक्ट कर लीजिए, कैसे प्रिपरेशन होगी, क्या पूछ रहा है, जो भी पूछ रहा है आप पूछ सकते हैं, उसके बाद आप एनरोल कर सकते हैं। ठीक है guys, so thank you very much, मिलते हैं जल्दी, अच्छे से प्रिपरेशन करते हैं और हरियाणा के अंदर Assistant Professor की नौकरी लेते हैं। Bye bye guys.